क्या आप भी अपने customers को timely follow up करना भूल जाते हो और क्या आपको भी ये सारी problem साती है कि जैसे आप customers को timely reply नहीं कर पाते हो या अपने customers को time to time offers नहीं भेच पाते हो या festival पर उनको wish नहीं कर पाते हो या customer से किस date पर payment लेना है ये भूल जाते हो तो हमारे पास आपके सभी problem का एक solution है WhatsApp CRM आपका customer relationship manager अगर आप अपने business में WhatsApp का इस्तेमाल करते हो तो WhatsApp CRM आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है WhatsApp CRM के जरीए आप customer को timely follow up कर पाएंगे और customer को आप बड़े ही आसानी से regular bulk messages भेज सकते हो और अपने customer के साथ अच्छा relationship बना सकते हो WhatsApp CRM की मदद से आप अपने WhatsApp में chatbot और auto reply भी enable कर सकते हैं आप CRM की मदद से अपने WhatsApp का inquiry का data भी निकाल सकते हो मतलब कितने नई customers ने आपको इस month message किया आप सभी का data एक साथ निकाल सकते हो और सभी को एक साथ follow up कर सकते हो इसके अलावा CRM आपको payment reminder भी देगा किस customer से कब और कितना payment लेना है आपको ये भी याद दिलाता रहेगा CRM की मदद से आप multiple groups में भी message कर सकते हो CRM से आप WhatsApp का unlimited link और QR code भी generate कर सकते हो बस इतना ही नहीं WhatsApp CRM में आपको बहुत सारे features मिलते हैं जो आपके business को आसान बना देगा और आपके business को grow करने में आपकी help करेगा तो चली हमारे computer screen में मैं आपको दिखाता हूँ WhatsApp CRM में कौन-कौन से बहतरीन features है और आप इसे कैसे use कर सकते हो और इसके फायदे उठा सकते हो तो ये है हमारा WhatsApp का CRM तो आप WhatsApp CRM का layout देख सकते हैं तो इस तरह WhatsApp CRM आपको दिखाई देता है अभी मैंने अपना WhatsApp login कर लिया है आप WhatsApp CRM के features देख सकते हो अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे उपर में काफी सारे options दिखाई दे रहे हैं जिसके अंदर बहुत सारे features छेपे हुए हैं मैं आपको एक एक करके CRM का पूरा overview दे देता हूँ जैसे आप उपर देखते हो तो यहाँ पे all, unread, one on one यह बहुत सारे tabs बने हुए हैं जहां से मैं अपने chats को categorize कर सकता हूँ अगर मैं unread पे click करूँगा तो मुझे वो message दिखाई देंगे जो मैंने अभी तक नहीं read किया है अगर मैं groups पे click करूँगा तो सारे groups मेरे आपके सामने आ जाएंगे तो इस तरीके से आप customer को manage कर सकते हो आपके chats miss नहीं होंगे इसके आगे आप business पे click करोगे तो यहाँ पर आपको option मिल जाता है broadcast का जिससे आप bulk में messaging कर सकते हो मैं चाहों तो one-on-one message कर सकता ह pinch मैं चाहों तो groups में message कर सकता हूँ multiple group में मैं एक साथ message कर सकता हूँ अगर आपको अपने whatsapp business के labels में message करना है तो आप इस पे click करके labels में message कर सकते हो दो लेबिल का मतलब आगर आपने Whatsapp बिजशन में कोई लेबल बनाया हुआ है जयते मैंने कोई लेबल बनाया है नूव कस्टमर तो यह मैं आठ लोगों को मेसज करना चाहता हूँ तो मैं इसों से सलेक्ट करोंगा और यहां और इसके नीचे अटेश्मेंट वगर आपको जो आड़ करने आप यहां से आड़ कर सकते हो और क्विक्ट सेंट पे क्लिक करोगे आपके सारे में टैब बना सकते हो क्योंकि आपके ओफिशल के आगे यहां पर दिखाई देगा इसके अलावा आप सौफ्वेर में टेंप्लेट बना सकते हो अगर आप एक तरह के मेसेज़ बार-बार करते हो लोगों को तो आप चाहो तो यहां से टेंप्लेट बनाके रख सकते हो ताकि आपको अपने कंटेंट बार-बार मेसेज़ेस पर टाइप या सेव नहीं करना पड़े इसके आगया आप देखोंगे तो वर्कफ्लो का फीचर मिलता है यह रहां आमारा वाट्साप का वर्कफ्लो जिसके अंदर से आप वाट्साप के चैट बोट को इनेबल कर सकते हो अगर आपको यह लग रहा है कि कुछ यह कॉई complicated सा चीज है तो यह Facebook चलाने से भी आसान है यह पांच मिनिट की चीज है आप जैसे अगर software आप purchase करते हो तो आपको training के अंदर यह थारी चीज़े आपको बता दी जाएंगे इसके अलावा आप देखोगे तो software के अंदर schedule broadcast का बनाना है तो मैं इसके चैट को खोल कर यहां CRM के option पे क्लिक करूंगा आप जैसे ही CRM पे क्लिक करते हो तो आपको कुछ इस तरह का profile दिखाई देता है अभी मानलो कि आपको कोई notes बनाना है या reminder set करना है इस client के लिए तो आप यहां से directly कर सकते हो मानलो कि मुझे इस client को अ अगले बार कुछ discount देना है इससे कुछ discussion हुई है current transaction पर कि अगली बार में इसको discount दोंगा तो मैंने यह याद रखाए कि यह discount मुझे देने अगले बार तो मैं यहां पर मानलो अगली बार इसको 2000 रुपे का discount देना है तो यहां पर 2000 discount on next purchase इस तरीके से मैं save कर दूँगा कि मुझे याद रहेगा कि मुझे अगली बार 2000 रुपे discount देने इस customer को तो हमें याद रख पाना बहुत ही मुश्किल होता है कि इससे क्या बात हुई है तो अगर आप कोई छोटा सा नोट्स बना के रखना चाहते हो तो आप बहुत ही आसानी से यहां नोट्स बना सकते हो इस 10 तारिक के दिल सामके 4.45 बजे software मुझे remind कर देगा कि इससे payment लेना है अगर कुछ details डालने है तो मैं डाल देता हूँ जी हाँ इससे 10K payment लेना है मुझे 10K due मैंने यह लिख दिया तो अभी क्या है मुझे यह software याद दिला देगा 10 तारिक को कि मुझे इससे payment लेना है तो इस यह जिस client से follow up करना है 10 तारिक को सामके 4.45 बजे तो यह यहाँ पर reminder के अंदर मुझे दिखाई दे रहा है मैं चाहूं तो reminder के option से भी जाके check कर सकता हूं कि कि कितने clients के साथ मेरे payment due है या फिर कुछ भी reminder मैंने लगा रखा है तो यह एक line से मेरे पास आ जाएगा तो यह मेर आपका WhatsApp का चैट नहीं देख पाए या आपने एने डेस्क पर किसी को connect करा हुआ है आप चाहते हो कि वह आपका चैट नहीं देख पाए तो आप इस तरह blur कर सकते हो जैसे मैंने दिखो blur message पर टिक करा हुआ है अगर मैं इस पर end टिक कर जोंगा तो आपको हमारे chats दिखाई þ भर कर जाएगा आप चआहो तो प्रोफाइल खिर्च कर सकते ओ सब्सक् defacia और कर सकते हो आप चाहो तो प्रोफाइल टिस्प् катeln रिफ बिलर कर सकते हो आप चाहो तो कअब आप चैट खोल गए तो इनके कनवर्सेशन भी ब्लर दिखाई देंगे तो इस तरीके से बहुत सारे ओप्षन है WhatsApp CRM के अंदर जो कि आप अपने बिजनस के लिए यूज कर सकते हो इसके अलावा आप देखोगे तो Link Generator है WhatsApp Link Generator करने के लिए बस आपको यहाँ पर अपना नंबर लिख देना होगा 1012 मैंने अपना नंबर लिख दिया और यहाँ पर कोई भी मेसेज डालना है मानलो कि लिखता हूं मैं I am interested मैं create link पर क्लिक कर देता हूं तो यह software मुझे एक QR code और लिंक दोनों ही बना के देता है और यह link मैं copy करके अपने customers को दे सकता हूं के बाद export context option export context मतलब अगर आपको contact numbers निकालने हैं अपने WhatsApp के अंदर से अपने context के अंदर से तो आप यह feature को यूज कर सकते हो आभी मानलो कि मैं from contacts from groups from broadcast कहीं से भी number निकालना चाहता हूं तो मैं इसको निकाल सकता हूं आभी मानलो मैं contact से निकालना चाहता हूं all context from the list से वालों का निकालना चाहता हूं या निकालना चाहता हूं तो बहुत सारे messages आते हैं जिनको जिनका number हम से नहीं कर पाते हैं तो मैं उनको अगर एक साथ follow-up करने के या tab से number निकालना चाहते हो बहुत ही आसान तरीके से आप numbers निकाल सकते हो और bulk में message कर सकते हो इसके अलावा आप देखोगी group features भी हैं अगर आप चाहते हो कि एक साथ bulk group में join होना है तो आप इस feature को use करके bulk group में एक साथ join हो सकते हो अगर आप multiple groups बंद करना चाहते हो तो group destroyer भी यूट कर सकते हो अगर आपको एक group के जैसा दूसरा duplicate बनाना है तो group clone के उपर click करके आप group को clone भी कर सकते हो जैसे इसके अलावा software में एक बहतरीन feature है rapid response अगर आप चाहों तो आप नीचे देखोगे ना तो जो आपने rapid response add करा हुआ है आपको यहां पर दिखाई देगा यह देखो payment details आपको यहां दिखाई दे रहा है इस पर click करोगे आपका bank details आपका QR code आपका UPI number तब कुछ सामने वाले के पास single click में चला जाएगा तो यह काफी बहतरीन feature है तो आप CRM purchase करते हो तो इसका installation, activation और training हम आपको सब कुछ इसमे provide करते हैं तो अपना WhatsApp CRM आज ही book करने के लिए नीचे दिए गए number पर call या WhatsApp करिए सिर्फ WhatsApp CRM ही नहीं आपको अपने business के लिए कोई भी online marketing की need हो तो आप हमें सीधे contact कर सकते हो